जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। मैं हूं Mayur Mogre. तो आइए आज के जो Current Affairs है उनको यहाँ पर कवर करते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि the Hindu अगर हम देखें तो उसमें कोई भी खास न्यूज़ आर्टिकल जो है वो आज हमें देखने को नहीं मिल रहे हैं, इसीलिए यहाँ पर बाकी जगहों से Current Affairs निकाल कर मर्ज करके यहाँ पर मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूँ। मतलब ये जो पीडीएफ यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी ये सिर्फ और सिर्फ the Hindu से है क्या? जी नहीं, यहाँ पर बाकी पीआई भी बोलिए, बाकी जो न्यूज़पेपर में अगर कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ आती है तो वो सारी ही चीज़ें यहाँ पर कवर हो रही है और इसी वजह से ये जो पीडीएफ है ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाती है। पीडीएफ आपको डाउनलोड कहाँ से करनी है? टेलीग्राम चैनल से आप डाउनलोड कर सकते हैं। Mayur Mogre आपको सर्च करना है, वहाँ पर आपको फॉलो करना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर अगर हम बात करते हैं आज के इकोनॉमी सेक्शन की, तो उसमें हमें देखने को मिलता है World food safety day. देखिए क्या है, ऐसे डेज के बारे में क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं। वर्ल्ड हैंडलूम डे जो है वो कब सेलिब्रेट किया गया, ये आपको एग्जाम में आया था, 2023 में ही आया था। ऐसे हर साल एग्जाम में कोई ना कोई डे के बारे में किसी न किसी रूप में पूछा जाता है और इसीलिए आपको इसके बारे में पता रहना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर जब World food safety day की हम बात करें तो यूनियन हेल्थ मिनिस्टर जो, अ, मनसुख, अ, यहाँ पर मंडाविया है, उन्होंने fourth state food safety index जो है वो भी यहाँ पर रिलीज़ किया है, ठीक है। तो अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या है इसमें से वो हम यहाँ पर जानते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आती है food safety and standard authority of India, F S A, F S S A I, ठीक है। ये बेसिकली क्या करती है, ये सारी चीज़ें जो फूड से रिलेटेड हो कि ये हम ले सकते हैं ये नहीं ले सकते हैं, क्या कितना क्राइटेरिया रहना चाहिए, जैसे फूड पैकेजिंग भी जो होता है उसमें जो अथॉरिटी रहती है कि भाई इसको हम मान रहे हैं इसको नहीं मान रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें देखने का काम जो है food safety and standards authority of India का होता है। इन्होंने ऑर्गेनाइज किया एक सेशन 7 जून 2023 को, जिससे कि हम World food safety day जो है ये सेलिब्रेट कर सके। Fifth state food safety index ये भी यहाँ पर अनवील किया गया इस इवेंट पर। अब सवाल यही आता है कि World food safety day क्या है? ये ग्लोबल कैंपेन है जो कि एम करता है कि हम जो भी यहाँ पर फूड बॉर्न रिस्क है उसको प्रिवेंट भी करें, डिटेक्ट भी करें और मैनेज भी करें। तीन चीज़ें यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। इसको बोलते हैं स्पेसिफिक पढ़ाई, क्योंकि अब आप सभी को पता है कि ऑप्शंस कैसे आ रहे हैं, ओनली वन, ओनली टू, है ना, ओनली थ्री, ऐसे टाइप के क्वेश्चंस आपको देखने को मिल रहे हैं कि अभी आपको ये नहीं पूछा जा रहा है कि 1 2 3 सही है या 2 3 4 सही है। हाँ, हाँ, अब आपको सीधा आ रहा है स्पेसिफिकली कि भाई 1 सही है या नहीं ये मुझे बताओ, 2 सही है या नहीं ये मुझे बताओ, 3 सही है या नहीं ये मुझे बताओ। हालांकि ये गलत है, ऐसा नहीं पूछा जाना चाहिए, लेकिन अब है तो है, क्या कर सकते हैं उसमें। तो आगे भी अगर यही परंपरा इन्होंने शुरू रखी तो हमें स्पेसिफिक पढ़ाई रखना ज़रूरी है। तो यहाँ पर फूड बॉर्न जो रिस्क है उसमें कौन-कौन सी चीज़ें हैं यहाँ पर, तो पीडीएम।
ठीक है, प्रिवेंट भी करना है, डिटेक्ट भी करना है, मैनेज भी करना है। प्रिवेंट किस तरीके से करेंगे? अवेयरनेस फैलाकर कि भाई हम जितना अवेयरनेस फैलाएंगे क्या खाना है क्या नहीं खाना है, उसी के साथ साथ यहाँ पर जो पैकेजेस होते हैं उसमें क्या क्या है क्या क्या नहीं है वो सारी चीज़ें दिखाकर। देन उसके बाद अगर हो जाए, अगर हो जाए फूड बॉर्न रिस्क, तो फिर उसको डिटेक्ट जो है वो भी करना ज़रूरी है, जिससे कि हम उसको स्टार्टिंग में ही एलिमिनेट कर सके। उसी के साथ साथ मैनेज करना ज़रूरी है कि अगर डिटेक्ट बहुत ज़्यादा हो रहा है तो कैसे हम मैनेज यहाँ पर करें। तो प्रिवेंट करना है, डिटेक्ट करना है, मैनेज करना है। सेलिब्रेट किया 7 June every year since 2019, 2019 से यहाँ पर सेलिब्रेट किया जा रहा है, ये आपको ध्यान में रखना है। कैंपेन जो है, रिजोल्यूशन किसका था? यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का। कैंपेन जो है लेड कौन करता है? World Health Organization and Food and Agriculture Organization of United Nations. ठीक है, थीम जो है 2023 की वो हमें देखने को मिलती है फूड स्टैंडर्ड सेव्स लाइफ। ठीक है, तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। अब स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स क्या है? तो इसने डेवलप किया है स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स। पहली बार लॉन्च किया गया था 2018-19 में, जिससे कि जो स्टेट्स हैं उनकी परफॉर्मेंस यहाँ पर देखी जाए। कौन से पैरामीटर्स पर? वेरियस पैरामीटर्स यहाँ पर रखे गए हैं फूड सेफ्टी से रिलेटेड। पैरामीटर्स कौन-कौन से हैं? इसमें हमें जो human resource and institutional data ये देखने को मिलता है, कंप्लायंसेस देखने को मिलते हैं, फूड टेस्टिंग उसमें इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है, सर्विलेंस किस तरीके का है, ट्रेनिंग एंड कैपेसिटी बिल्डिंग देखने को मिलती है, कंज्यूमर एम्पावरमेंट देखने को मिलता है कि भाई आप कहीं पर भी जा रहे हो, समझ लीजिए अभी काफ़ी जो कंट्रोवर्सी है वो चल रही थी, है ना, मतलब कि जो, अ, ड्रिंक्स होती है, ड्रिंक्स मतलब वो अल्कोहल वाली नहीं, चढ़ाने वाली नहीं, है ना, सिर्फ जो, अ, समझ लीजिए जो कोल्ड ड्रिंक्स है, है ना, सॉफ्ट ड्रिंक्स, तो वो जो है उसमें क्या-क्या होता है, कितनी शुगर होती है, कितनी नहीं होती है, प्लस यहाँ पर जो पैकेजेस है उसमें कितनी शुगर होती है, कितनी नहीं होती है, मैदा किसमें होता है, किसमें नहीं होता है, ये यहाँ पर कुछ इंस्टाग्रामर्स ने, कुछ यूट्यूबर्स ने उस पर वीडियो बनाए तो उन पर केस हो गया। तो कंज्यूमर एम्पावरमेंट कहाँ है फिर, कंज्यूमर एम्पावरमेंट क्या है? तो ये यहाँ पर सवाल जो है वो खड़े होते हैं। ठीक है, इंडेक्स जो है वो dynamic quantitative and qualitative benchmarking यहाँ पर मॉडल लेकर आता है कि क्वांटिटेटिव भी देखा जाएगा, क्वालिटेटिव भी देखा जाएगा। अब यहाँ पर टॉप परफॉर्मर्स अगर हम देखते हैं तो केरला जो है उसने यहाँ पर सिक्योर किया है टॉप रैंक। बहुत इंपॉर्टेंट है कि कौन से राज्य ने टॉप रैंक स्कोर किया, केरला ने। ठीक है, among largest state followed by Punjab and Tamil Nadu. तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। गोवा जो है इमर्ज हुआ है लीडर अमंग स्मॉलर स्टेट्स, छोटे स्टेट्स में। मणिपुर और सिक्किम जो है वो इसके बाद हमें देखने को मिलते हैं। जम्मू कश्मीर, दिल्ली एंड चंडीगढ़, इन्होंने टॉप थ्री रैंक सिक्योर किया यूनियन टेरिटरीज के मामले में। बाकी मेजर हाईलाइट्स अगर हम देखते हैं, ईट राइट चैलेंज जो है डिस्ट्रिक्ट्स के लिए, उसका फेज टू आ गया है। ईट राइट, भाई आप सही खाओ, है ना, सही खाओगे तो सही निकलेगा, सही निकलेगा सही पचेगा, सारी चीज़ें सही सही होगी। तो ये चीज़ें यहाँ पर है। एफ एस एस ए आई ने इनिशिएट किया है ईट राइट इंडिया मूवमेंट, ठीक है, किसने किया है ये भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट है।
ये मूवमेंट थ्री थीम्स पर बेस्ड है। If it's not safe it's not a food. Simple सी बात है, अगर वो आपके लिए सेफ नहीं है, अगर वो आपके लिए सेफ नहीं है तो वो खाना है ही नहीं। फूड जो है वो not only serve the palate but also meant for body and mind. यहाँ पर बॉडी और माइंड जो है दोनों के लिए ही ये होता है, ठीक है। Food has to be good, यहाँ पर लोगों के लिए भी और प्लेनेट के लिए भी। तो यहाँ पर लोग जो है उनके लिए भी सही होना चाहिए, प्लेनेट जो है उनके लिए भी सही होना चाहिए। ईट राइट चैलेंज अगर हम देखते हैं तो ये यहाँ पर एज अ कॉम्पिटिशन है अमंग डिस्ट्रिक्ट्स एंड सिटीज़, जिससे कि क्या है कि यहाँ पर हम अडॉप्ट कर सके जो वेरियस मेजर्स है, जिससे कि बेसिकली लोगों के पेट में अच्छा खाना जा सके। तो यहाँ पर मिलेट्स मील जो है वो भी देखने को मिला है, मिलेट मेलास। तो यहाँ पर सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी जो हुई थी, इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट जो है ये यहाँ पर रखा गया है। अब इससे रिलेटेड मिलेट जो है वो कौन-कौन से है, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट है, वो भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर डाइवर्सिटी ऑफ क्विजीन्स जो है ये यहाँ पर रखे गए हैं, मिलेट रेसिपीज़ जो है वो यहाँ पर रखी गई है। तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर की गई है कि भाई ऑपरेटर्स कैसे रहेंगे, फूड स्ट्रीट जो है hundred food streets across the country यहाँ पर देखिए क्वालिटी बेंचमार्क जो है वो यहाँ पर स्टैब्लिश रह सके। रैपिड फूड टेस्टिंग किट जो है वो यहाँ पर पोर्टल लाया गया है ताकि यहाँ पर हम अच्छा खा सके। तो हमारे पास बहुत ज़्यादा एम्पावरमेंट है, इसके लिए हमें यहाँ पर सतर्क रहना पड़ेगा, हमें समझना पड़ेगा कि हमारे पास क्या-क्या है। मोबाइल टेस्टिंग लैब्स जो है वो देखने को मिल रही है, मैनुअल्स देखने को मिल रहा है कि प्रैक्टिसेस हम कैसे एनहांस कर सके। फूड सेफ्टी इंपॉर्टेंट क्यों है, क्यों यहाँ पर हमारे लिए ज़रूरी है कि भाई फूड जो है वो अच्छा रहना चाहिए, वो सेफ रहना चाहिए। तबीयत यार, तबीयत जान है तो जहान है, तबीयत ही ख़राब हो जाएगी, चली गए तो क्या मतलब है फिर, है ना। तो ये गवर्नमेंट, प्रोड्यूसर, कंज्यूमर सभी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि भाई खाना जो है वो अच्छा रहना चाहिए। According to W H O six hundred million लोग जो है almost one in ten people in the world वो यहाँ पर बीमार पड़ रहे हैं खाने के बाद। जो कॉन्टेमिनेट खाना होता है, जो अनसेफ खाना होता है, वो खाने के बाद यहाँ पर बीमार पड़ रहे हैं। चिल्ड्रन जो है under five years of age forty percent of the food borne diseases जो है वो बर्डन कैरी कर रहे हैं, जो कि उनके डेथ तक रहता है, जिसकी वजह से और ज़्यादा हानि यहाँ पर पहुँचती है। फूड बॉर्न डिसीजेज जो है वो लॉन्ग टर्म कॉन्सिक्वेंसेज इसके हमें देखने को मिल सकते हैं। Malnutrition, stunting, cancer, chronic diseases, ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिल सकती है। फूड सेफ्टी जो है वो यहाँ पर एसेंशियल है several UN sustainable development goals जो है उनको अचीव करने के लिए। मेजर चैलेंजेस क्या-क्या है? इंफ्रास्ट्रक्चर एंड रिसोर्सेज जो है वो यहाँ पर हमारे पास सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि भाई यहाँ पर अगर इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं होगा तो कैसे हम यहाँ पर टेस्ट करेंगे, कैसे यहाँ पर जो क्वालिटी है उसको मेंटेन करेंगे, कैसे क्वालिटी चेक रखेंगे। लिमिटेड लेबोरेटरी फैसिलिटी हमें देखने को मिलती है, टेस्टिंग कैपेसिटी नहीं है, कॉन्टेमिनेशन बहुत ज़्यादा होता है, लोग जो है ज़बरदस्ती अपनी जो क्वांटिटी है उसको इंक्रीज़ करने के लिए उसकी क्वालिटी में छेड़छाड़ करते हैं, है ना। अडल्ट्रेशन जो है फूड प्रोडक्ट्स का वो हमें देखने को मिलता है। अनरेगुलेटेड जो पेस्टिसाइड्स है, केमिकल्स है, उनका यूज़ यहाँ पर किया जाता है। Poor hygiene and sanitation practices जो है वो हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। तो बेसिकली ये सारे प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिल रहे हैं, जिसकी वजह से जो फूड है वो कॉन्टेमिनेट हो जाता है और उसी के साथ साथ जो लोग हैं वो कॉन्टेमिनेटेड फूड खाने की वजह से बीमार पड़ रहे हैं। मतलब सोचिए वन इन टेन, हर दस बच्चों में आपने अगर दस लोग खड़े किए उसमें से एक बच्चा जो है वो यहाँ पर, अ, उसकी वजह से बीमार पड़ा हुआ रहेगा। Rapid urbanization and changing food habits, ये यहाँ पर बहुत ज़रूरी चीज़ है, है ना, कि भाई यहाँ पर रेडी टू ईट फूड जो है वो यहाँ पर हो रहा है, प्रोसेस्ड फूड्स। अब बच्चे जो है उनको यहाँ पर, जैसे अभी मेरी छोटी बच्ची है एक साल की, उसको कभी मैंने बाहर का खाना दिया ही नहीं है। बाहर का मतलब जो पैकेज्ड फूड्स होते हैं बच्चों के, है ना, अलग अलग सेरेलैक वेरेलैक ये सारी चीज़ें आती है, वो दी नहीं है। प्रोसेस्ड फूड जो है वो देके मतलब क्या है, क्या करेंगे हम यहाँ पर प्रोसेस्ड फूड्स देके? सबसे बेटर है कि यहाँ पर घर का खाना जो है वो दो, उससे भी सारे न्यूट्रिएंट्स मिल रहे हैं, सिर्फ उसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी। इसलिए हम क्या कर रहे हैं, नहीं भाई processed food, ready to eat food जो है वो खाओ। इनफैक्ट ये बड़े बच्चों में भी काफ़ी प्रॉब्लम्स आ रही है, बड़े बच्चों में, बड़े लोगों में ये भी बहुत प्रॉब्लम्स हो रही है। वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है? फूड टेस्टिंग लेबोरेटरीज जो है उसको स्ट्रेंथन करना, है ना, जो लोकल कम्युनिटीज़ है उनको एम्पावर करना कि भाई यहाँ पर अवेयरनेस फैलाओ कि क्या यहाँ पर अच्छा है क्या बुरा है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर होनी चाहिए, ठीक है। तो फूड ग्रेन्स जो है वो डिप्लॉय किए जा सकते हैं विलेज लेवल पर, ब्लॉक लेवल पर, सब्सिडाइज फूड ग्रेन्स, है ना। तो ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिल सकती है। देन यहाँ पर नेक्स्ट आते हैं हम NHAI जो फर्स्ट सस्टेनेबिलिटी रिपोर्ट जो है उसने कैप्चर किया है initiatives taken by environment sustainability. Environment के लिए हर सेक्टर, हर सेक्शन, हर मिनिस्ट्री काम कर रही है, तो उसके लिए NHAI ने फर्स्ट सस्टेनेबिलिटी रिपोर्ट जो है वो यहाँ पर लेकर आए हैं। National highways authority of India ने रिसेंटली रिलीज किया है फर्स्ट सस्टेनेबिलिटी रिपोर्ट 21-22 के लिए, ठीक है। इसमें सस्टेनेबिलिटी रिपोर्ट जो है प्रिपेयर की गई है as per global reporting initiatives guidelines जो यहाँ पर दिए जाते हैं, है ना, ताकि ग्रीन फाइनेंस जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग के लिए अट्रैक्ट किए जा सके कि ठीक है भाई ये तो सस्टेनेबल है, ये तो आगे भी बढ़ने वाला है, एनवायरनमेंट को साथ में लेकर चल रहे हैं, तो चलो हम यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर चीज़ें देखने को मिल रही है। की फाइंडिंग क्या है रिपोर्ट की? डिजिटाइजेशन ऑफ हाईवे नेटवर्क, जो यहाँ पर, अ, हाईवे नेटवर्क है उसको डिजिटलाइज यहाँ पर किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर डेटा लेक टूल रखा जाएगा, डिजिटलाइजेशन यहाँ पर किया जाएगा उस चीज़ का, हाईवे नेटवर्क का, जिसमें यहाँ पर वास्ट अमाउंट ऑफ डेटा जो है वो यहाँ पर जो जनरेट हो रहा है तो वो सही तरीके से हम यहाँ पर इफेक्टिवली उसको मैनेज कर सकें। इमिशन जो है उसको रिड्यूस करना है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है, है ना। फ्यूल कंजम्पशन जो हो रहा है, जो इमिशन हो रहा है, उसको यहाँ पर डायरेक्ट रिडक्शन जो है वो हम कर सकें। देन उसके बाद ग्रीन हाउस गैस इमिशन जो है उसको हम यहाँ पर रिड्यूस कर सके, है ना। ऑपरेशन, ट्रांसपोर्ट, कंजम्पशन सारी चीज़ें हम यहाँ पर कर सके। जो रिसाइकल्ड मटेरियल्स है उनको यहाँ पर बेसिकली, अ, यूज़ किया जा सके, जैसे फ्लैश हो गया, प्लास्टिक वेस्ट हो गया, रिसाइकल जो एस्पेक्ट्स हो गए, उनको हम यहाँ पर सही तरीके से फिर से यूज़ कर सके, ये भी यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वाइल्ड लाइफ क्रॉसिंग, देखिए अभी समृद्धि महामार्ग बना है, आपने नाम सुना होगा समृद्धि महामार्ग, ये इंडिया का सबसे पहला और सबसे बड़ा हाईवे जो है वो देखने को मिलता है।
मतलब समझ लीजिए मुंबई से नागपुर जो है वो लगभग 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 आप समझ लीजिए आठ सौ साढ़े आठ सौ किलोमीटर का है, ठीक है। उसको कितने घंटे पहले लगते थे, तो पहले अगर आप देखोगे तो पहले लगते थे यहाँ पर चौदह पंद्रह घंटे, ठीक है, चौदह पंद्रह घंटे कंटिन्यू अगर आप गाड़ी चला रहे हो तो आराम से यहाँ पर लग जाते थे। अब ये सीधा रिड्यूस करके हो गए हैं आठ घंटे, एट आवर्स, ठीक है, समृद्धि महामार्ग पे। और मैं पर्सनली समृद्धि महामार्ग पे गया हूँ, ठीक है, तो वहाँ पर मैंने गाड़ी जो है वो चलाई है और वहाँ पर दो सबसे बड़ी समस्याएँ जो है वो देखने को मिल रही है। पहली समस्या ये है कि रास्ता जो है वो एकदम सीधा है, कहीं भी टर्निंग्स नहीं है, कहीं भी रुकावट नहीं है, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, रास्ता एकदम सीधा है। थ्री फोर लेन रास्ते जो है वो बने हुए हैं, गाड़ियाँ अपनी अपनी लेन पकड़ के चल रही है और चल ऐसे रही है कि सेम कांस्टेंट स्पीड पे, समझ लीजिए 120 की यहाँ पर लिमिट दी गई है तो 120 या 115 की स्पीड पे कंटिन्यू गाड़ियाँ चल रही है। अब चल रही है, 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 उसमें नींद आने के बहुत ज़्यादा चांसेस है कि जब मोनोटोनस चीज़ हो, हो गई तो वहाँ पर नींद आने के बहुत ज़्यादा चांसेस है। तो यहाँ पर एक सबसे बड़ा देखने को मिल रहा है कि नींद जो है वो एक वो भी आ रहा है, सम्मोहन हो रहा है, मतलब समझ लीजिए कि ऐसा लग रहा है कि सामने कुछ भी नहीं है या फिर सामने गाड़ी जो है एकदम से आ गई है और इंस्टेंट ब्रेक लगाया जा रहा है जबकि सामने गाड़ी भी नहीं है। तो इस तरीके के हेलुसिनेशन जो है वो भी कुछ प्रॉब्लम्स देखने को मिल रहे हैं, जो कि न्यूज़ रिपोर्ट की अगर माने तो। दूसरा एक प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है एनिमल्स का, एनिमल कॉन्फ्लिक्ट बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। जो एनिमल्स है उनके लिए भले ही बहुत ज़्यादा जो क्रॉसिंग है वो बनाई गई है, है ना, ग्रीन क्रॉसिंग बनाई गई है, लेकिन स्टिल वहाँ पर जो कॉन्फ्लिक्ट है वो देखने को मिल रहा है। मतलब बहुत ज़्यादा, मैं जब गया था उस समय पर इतना रेड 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 काफ़ी पैचेस पर देखने को मिला। तो यहाँ पर जो वाइल्ड लाइफ क्रॉसिंग है ये भी यहाँ पर बहुत ज़रूरी है। मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट जो है उसको यहाँ पर रिड्यूस किया जा सके। प्लांटेशन, प्लांटेशन ड्राइव जो है वो यहाँ पर डेवलप किया जाना चाहिए, इको फ्रेंडली यहाँ पर होनी चाहिए, है ना। उसके लिए प्रॉब्लम क्या होती है पता है क्या, ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट क्यों होती है? एक, अ, यहाँ पर समझ लीजिए हाईवे है यहाँ पर, ठीक है, ये हाईवे है, यहाँ पर समझ लीजिए दो लेन जो है वो चल रहे हैं, ठीक है, तीन गाड़ियाँ एक साथ चल रही है। अब यहाँ पर डिवाइडर है, ठीक है, बीच में जो है वो हमें यहाँ पर डिवाइडर देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब ये डिवाइडर है और देन उसके बगल में अगेन यहाँ पर जो रोड है वो देखने को मिल रहा है, इधर साइड जाने वाला रोड है, इधर साइड आने वाला रोड है। अब क्या होता है, यहाँ पर ये जो डिवाइडर है इसके बीच में लग उग जाती है घास, ठीक है, यहाँ हो जाती है घास। अब ये जो घास है ये खाने के लिए जो जानवर है वो आ जाते हैं कि भाई चलो यहाँ पर हम घास जो है वो खा लेंगे, जिसकी वजह से क्या होता है गाड़ियाँ आती है और कॉन्फ्लिक्ट यहाँ पर हो जाता है, ठीक है। अब इसके लिए भी स्टैंडर्डाइजेशन दिया गया है कि यहाँ पर आप झाड़ जो लगा रहे हो वो कौन से लगाने चाहिए, वो ऐसे लगाने चाहिए जहाँ पर जो एनिमल्स है वो अट्रैक्ट ना हो। झाड़ लगाओ लेकिन ऐसे लगाओ जो अट्रैक्ट ना हो, लेकिन वो नहीं किया जाता है, यहाँ पर रख दिया जाता है, हाँ अपने आप ही उग जाएगी कुछ ना कुछ पेड़ पौधे। तो, तो ये प्रॉब्लम सबसे बड़ा हमें देखने को मिलता है, तो इसको रिजॉल्व करना यहाँ पर बहुत ज़रूरी है। खैर, इंक्लूसिव वर्कशॉप, ठीक है, women employment and employment of marginalised community, ये यहाँ पर बहुत ज़रूरी है।
ग्लोबल रिपोर्टिंग इनिशिएटिव जो है वो यहाँ पर क्या है? तो ग्लोबल रिपोर्टिंग इनिशिएटिव एक इंडिपेंडेंट इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि बिजनेसेस को, ऑर्गेनाइजेशन को हेल्प करती है कि एनवायरनमेंट पर जो इम्पैक्ट हो रहा है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ली जाए। सभी कंपनीज ऑर्गेनाइजेशन को यहाँ पर economic, environmental, social governance performance जो है वो रखती है। ये सेक्रेटरीट हेडक्वार्टर एम्स्टर्डम नीदरलैंड में देखने को मिलता है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ सकता है। National highway authority of India क्या है कि भाई ये सेटअप की गई थी 1988 में, ठीक है, ministry of road transport highways में। कौन है मिनिस्टर? बहुत पॉपुलर है, आपको पता ही होगा। Interest with national highway development project, ठीक है, जो भी प्रोजेक्ट होते हैं इसलिए आपको देखने को मिलेगा कहीं पर भी अगर कोई बड़े नेशनल हाईवेज बन रहे हैं तो अंडर NHAI लिखा हुआ होता है, बोर्ड्स पर लिखे हुए होते हैं, बोर्ड पर ध्यान दीजिएगा जब आप जा रहे हो तब, ठीक है। तो ये 1988 में किया गया था। एंड उसी के साथ साथ यहाँ पर ये जो है project to upgrade, rehabilitate and widen major highways in India, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। तो मेंटेनेंस ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। नेशनल हाईवेज क्या है? आर एट्रियल रोड्स, जो यहाँ पर इंटरस्टेट मूवमेंट जो होती है पैसेंजर्स की, गुड्स की, उनको कनेक्ट किया जा सके, तो वो चीज़ हम कहते हैं, ठीक है। There are 599 national highways in India and longest national highways N H forty four है ना, between Srinagar and Jammu Kashmir and Kanyakumari Tamil Nadu, जो कि 3806 किलोमीटर का डिस्टेंस जो है वो कवर करता है। बेसिक रोड स्टैटिस्टिक का अगर हम देखते हैं, national highways total length one lakh thirty two four ninety nine kilometres, two point zero nine percent total road network का कॉन्स्टिट्यूट करता है। महाराष्ट्र के पास लार्जेस्ट नेटवर्क है नेशनल हाईवेज का, followed by Uttar Pradesh and Rajasthan. तो ये कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन है जो आपको यहाँ पर पता रहना ज़रूरी है। बाकी यहाँ पर MM Academy App download नहीं किया तो ज़रूर कीजिए, यहाँ पर आपको वेरियस कोर्सेज जो है वो देखने को मिलते हैं। चलिए इकोनॉमी यहाँ पर हो गया, अब हम आते हैं एनवायरनमेंट पर। तो एनवायरनमेंट की कौन सी खास न्यूज़ है भाई साहब? एनवायरनमेंट में एक यहाँ पर ये बोला गया है क्या, टर्टल के बारे में, ठीक है। तो टर्टल के बारे में यहाँ पर न्यूज़ है। तो टर्टल के बारे में है, Kaziranga mahouts caught consuming, consuming a rare turtle. Rare turtle मतलब कौन सा? यहाँ पर रेयर टर्टल हमें देखने को मिल रहा है Spotted pond turtle, ठीक है, Spotted pond turtle ये है। दो और टर्टल हमने देखे थे, याद कीजिए, अगर नहीं याद आ रहा है तो पीडीएफ जो है उसमें से, क्योंकि आज मैं पूरे दो हफ्तों की पीडीएफ जो है, मतलब एक तारीख से जो हमने शुरू किया था, तो यहाँ पर समझ लीजिए पूरे हफ्ते भर की, मतलब दस, आज दस तारीख है तो दस दिन की जो पीडीएफ है वो मैं पूरी आपको शेयर कर दूंगा। तो दस दिन के आपका डेटा रहेगा आपके पास। तो यहाँ पर स्पॉटेड टर्टल अगर आप देखोगे तो ये, इसके अलावा और टर्टल जो है वो न्यूज़ में थे। काजीरंगा नेशनल पार्क इंपॉर्टेंट है, कहाँ पर है? आसाम में। आसाम में और कौन-कौन से नेशनल पार्क है कमेंट सेक्शन में लिखिए। यहाँ पर अरेस्ट किया गया है capturing and consumption of spotted pond turtle, ठीक है, रेयर है, फ्रेश वाटर टर्टल है, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। Spotted pond turtle यहाँ पर येलो और वाइट स्पॉट हमें देखने को मिलते हैं, तो यहाँ पर उसकी फोटो जो है वो भी मैंने लगाई है, ये देखिए आप, ठीक है।
इसमें Spotted pond turtle अगर हम देखते हैं तो range and habitat large deep river India, Assam, Pakistan, Bangladesh में देखने को मिलते हैं। उसी के साथ साथ यहाँ पर डाइट कार्निवोरस है, ठीक है, कार्निवोरस, हमें कुछ कुछ ओमनीवोरस भी देखने को मिलते हैं, है ना। तो ये कार्निवोरस है, याद रखिएगा, ठीक है। एंड उसी के साथ साथ स्लीप हैबिट अगर आप देखते हो, देखते हो तो क्रिप्सलूरर है, देन कंजर्वेशन स्टेटस अगर हम देखते हैं आईयूसीएन एंडेंजर्ड है, बहुत इंपॉर्टेंट है एंडेंजर्ड, ठीक है, रेड इससे कर रहा हूँ, एंडेंजर्ड है और अपेंडिक्स 1 में रखा गया है। लोकेशन इसकी स्टेट ऑफ आसाम है ना, उसमें देखने को मिलता है। And it was declared national park in 1974। अगर हम यहाँ पर इस नेशनल काजीरंगा नेशनल पार्क का देखते हैं, देन डिक्लेयर किया गया इसको tiger reserve, international status, UNESCO world heritage site 1985 में, है ना। इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया है, इंपॉर्टेंट स्पीशीज़, काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट स्पीशीज़, वन हंड्रेड राइनो इसमें से काफ़ी फेमस है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट स्पीशीज़ हमें देखने को मिलते हैं। National highway thirty three, thirty seven passes through the park area and park जो है उसमें water bodies beside Diphlu river जो है वो भी इसमें से जाते हुए देखने को मिलती है। तो ये कुछ बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो एग्जाम के लिए आपके काम के हैं। देन हमारा एनवायरनमेंट हो गया। साइंस एंड टेक में काफ़ी न्यूज़ आ रही है और साइंस एंड टेक के ऊपर क्वेश्चंस भी काफ़ी ज़्यादा एग्जाम जो है वो पूछ रही है, है ना। कल हमने मिसाइल्स के बारे में कवर किया था, आपने कमेंट सेक्शन में बताया नहीं कि मिसाइल्स कवर करने हैं या नहीं करने हैं। तो यहाँ पर, अ, ये हमें देखने को मिल रहा है advance mission on advance and high impact research, ठीक है, ये यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट एक मिशन आ रहा है। अब मिशन के ऊपर ऐसे जो है वो क्या इंपॉर्टेंट है कि एग्जाम के लिए, तो बिल्कुल है। देखिए यहाँ पर ग्रीन इंडिया मिशन, मिशन जो भी होते हैं उस पर क्वेश्चन आ गया, तो मिशंस काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो रिसेंटली मिनिस्ट्री ऑफ पावर जो है, मिनिस्ट्री ध्यान में रखना है आपको, मिनिस्ट्री ऑफ पावर, उससे मिनिस्ट्री और मिनिस्ट्री मतलब मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी, ठीक है, न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी, उन्होंने ज्वाइंटली लॉन्च किया है national mission on mission on advance and high impact research, ठीक है, mission on advance and high impact research. तो अब नाम से ही थोड़ा हम तोड़ने की कोशिश करते हैं कि भाई रिसर्च हो रहा है, कौन सा हो रहा है, हाई इंपैक्ट हो रहा है, एडवांस टाइप का हो रहा है, मतलब जो पहले नहीं हुआ उस तरीके का हो रहा है, ठीक है। तो ऐसा यहाँ पर मिशन जो है वो देखने को मिल रहा है। अब देखते हैं हम काय में रिसर्च हो रही है, ठीक है, काय में रिसर्च हो रही है, काय में हाई इंपैक्ट रिसर्च हो रही है। तो यहाँ पर initial period of 5 years will follow technology life cycle approach of idea and idea to product, ठीक है। की डिटेल्स क्या है, आइडेंटिफाई इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज, जो भी इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज है इसमें ए आएगा क्या, बिल्कुल आएगा भाई साहब, है ना। एंड जो फ्यूचर रिलेवेंस हो सकता है ग्लोबल पावर सेक्टर के लिए, वो सारी चीज़ें यहाँ पर ली जाएगी। तो प्लेटफॉर्म पर कलेक्टिव ब्रेनस्टॉर्मिंग होगी, ठीक है। यहाँ पर बेसिकली क्या है, जो पायलट प्रोजेक्ट्स हैं इंडिजीनियस टेक्नोलॉजीज के वो भी यहाँ पर लिए जाएंगे। जो रिसर्च है, डेवलपमेंट है एडवांस टेक्नोलॉजीज के बल, मतलब जो भी इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज है वो सारी यहाँ पर कंसिडर की जाएगी, ठीक है। उसमें आर एन डी बोलिए, उसमें रिसर्च बोलिए, उसमें पावर ट्रांसफर बोलिए, उसमें टेक्नोलॉजी ट्रांसफर बोलिए, सारी चीज़ें यहाँ पर आएगी। फंडिंग जो है पुलिंग रिसोर्स के द्वारा किया जाएगा, ministry of power, ministry of renewable energy and central public sector enterprise सभी यहाँ पर लिए जाएंगे। एडिशनल फंडिंग अगर लगती है तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है बजटरी रिसोर्स यहाँ पर प्रोवाइड करेगी।
अब यहाँ पर एरिया जो आइडेंटिफाई किए गए हैं रिसर्च अंडर इसमें, तो alternative to lithium ion storage batteries, जो इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज कौन कौन सी है, तो ये एक एक इंडिविजुअल इंपॉर्टेंट हो जाती है सर, एक एक इंडिविजुअल इंपॉर्टेंट है ये। तो लिथियम आयन स्टोरेज बैटरीज जो है वो क्या है, अल्टरनेटिव्स क्या है इसके, तो ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट हो गया, इसके बारे में हमें यहाँ पर पढ़ना पड़ेगा, ये एग्जाम में आ सकता है। इलेक्ट्रिक कुकर्स पैन, ये यहाँ पर इसको मॉडिफाई करना, ये आ सकता है। ग्रीन हाइड्रोजन, इस पर तो पूछा ही गया है अभी 2023 के एग्जाम में। कार्बन कैप्चर इस पर आ सकता है, जियोथर्मल एनर्जी इस पर आ सकता है, सॉलिड स्टेट रेफ्रिजरेटर इस पे आ सकता है, नैनो टेक्नोलॉजी ईवी बैटरी ये आ सकते हैं, इंडिजीनियस इस पर। तो ये सारे ही इतने इंपॉर्टेंट है कि इस पर सीधा क्वेश्चन आपको आ सकता है। इंडिविजुअल बोल रहा हूँ मैं, इंडिविजुअल लेवल पर कि आ जाएगा कि भाई जियोथर्मल एनर्जी के ऊपर कुछ स्टेटमेंट दिए गए सही स्टेटमेंट, नैनो टेक्नोलॉजी के ऊपर कुछ स्टेटमेंट दिए गए सही, तो ये आ सकता है। और इन ऑल भी आ सकता है ये मिशन के ऊपर। स्ट्रक्चर क्या है, टू टीयर स्ट्रक्चर है, ठीक है। टेक्नोलॉजी स्कोपिंग कमिटमेंट, मतलब बेसिकली क्या हुआ है यहाँ पर इन्होंने दे दिया है UPSC का साइंस एंड टेक का एक क्वेश्चन, ठीक है, ये दे ही दिया है कि इसमें से एक ना एक तो आएगा ही, क्योंकि इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज बता दी है कि भाई इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज कौन कौन सी है, तो ये सारे इस पर आ सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। सेंट्रल पावर रिसर्च ये बेंगलुरु ये प्रोवाइड करेगा सभी सेक्रेटरियल असिस्टेंस, ठीक है। तो ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, कुछ फैक्चुअल पर्सपेक्टिव से बेंगलुरु जो है ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट जाता है। स्कोप क्या है कि यहाँ मतलब सही करना है हमको, यहाँ पर इंडिया का स्टार्टअप इंडस्ट्री को डेवलप करना है, है ना, ये फंड किया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं यहाँ पर। इंडिजिनियस डेवलपमेंट यहाँ पर हमें इसका सिग्निफिकेंस देखने को मिलता है। Energy transition, net zero emission जो उसकी तरफ हम जा रहे हैं, मेक इन इंडिया को प्रमोट कर रहे हैं, जो इंपोर्ट है उस पर हम डिपेंडेंट नहीं रहेंगे, एक्सपोर्ट जो है वो ज़्यादा हमारा होगा, इकोनॉमिक ग्रोथ होगी, मैन्युफैक्चरिंग हब बनेगा, ये कुछ खुशहाली आएगी, गरीबी जाएगी, ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिल रही है। फर्मी एनर्जी क्या है? फर्मी एनर्जी देखिए, आपको बस ज़्यादा डीप में नहीं जाना है, क्वांटम फिजिक्स के ऊपर ये रिलेटेड है। एंड फर्मी एनर्जी का मतलब है, देखिए क्या होता है ना, इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है, एटम है, न्यूक्लियस है, इधर इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है। ये जो इलेक्ट्रॉन है ये अपनी अपनी एनर्जी, जैसे फॉर एग्जांपल समझ लीजिए कि अगर रूम में बहुत सारे एस्पिरेंट्स को रख दिया जाए, एक रूम में बहुत सारे एस्पिरेंट्स को रख दिया जाए, ठीक है, ये कब हो सकता है, ये एग्जाम के टाइम ही हो सकता है, है ना, <laughs> जो प्रीलिम्स हो रही है, तो उसमें अलग-अलग एस्पिरेंट की अलग-अलग एनर्जी लेवल रहेगी, अलग-अलग एनर्जी लेवल रहेगी। लेकिन सोचिए कि अगर हम एक ऐसे टेम्परेचर पर पहुंचते हैं जहां पर सभी की एनर्जी लेवल जो है वो हाईएस्ट रहेगी, सेम रहेगी, तो उसी को कहा जाता है फर्मी लेवल, एकदम आसान शब्दों में, ठीक है। वो 0 डिग्री सेल्सियस अगर हम लेकर आ जाए तो उसमें जो एक एनर्जी लेवल है उससे ज़्यादा किसी की भी, किसी भी एस्पिरेंट की एनर्जी लेवल नहीं रहेगी। बस ये फाइनल एनर्जी लेवल है, ये इसके ऊपर किसी भी एस्पिरेंट की एनर्जी लेवल नहीं है। तो ये हो गया फर्मी लेवल।
समझ में आ गया आपको? तो बेसिकली यहाँ पर क्या है कि सिग्निफिकेंस काफ़ी ज़्यादा हुआ है। और फर्मी एनर्जी क्या है? Fermi energy is the energy of the highest occupied state of electron, highest occupied state जो एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर पर आ रहा है। तो एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर पर हाईएस्ट ऑक्यूपाइड स्टेट जो रहेगा इलेक्ट्रॉन का, उसको कहा जाता है फर्मी एनर्जी। सिंपल सी बात है, बाकी डिटेल में और जाने, जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। क्वांटम फिजिक्स आप सभी को पता है कि भाई ये ब्रांच है फिजिक्स की जो behaviour and properties smallest particle की डील करती है। एटम, इलेक्ट्रॉन, फोटॉन, क्वार्क्स, तो ये सब यहाँ पर आता है, ठीक है। बाकी इसके डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है क्योंकि इतना डीप में आपको नहीं पूछा है। फर्मी एनर्जी क्या है ये आपको पूछा जा सकता है, ठीक है। Fermi energy is measured by Fermi level, okay. And यहाँ पर ये फर्मी एनर्जी इज रिलेवेंट है ताकि applications like star, nuclear reaction, laser, transistor, solar cell, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है कहाँ कहाँ पर इसका आ सकता है, तो ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इस तरीके से आज के हमारे जो करंट अफेयर न्यूज़ है वो यहाँ पर कवर होती है। वीडियो पसंद है शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं हम अगले वीडियो में। जय हिंद।